प्रास्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल प्रफेक्ट स्टेडिज एस में दोस्तों आज हम लेकड़ाए हैं बिहार दरोगा प्रारामभीक परिक्षा 2020 और इनफोर्स्मेंट दरोगा प्रारामभीक परिक्षा 2020 का प्रैक्टिस सेट नमबर 14 इससे पहले दोस्तों हम तेरा प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस में जाकर उसे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ प्रैक्टिस सेट हम रुक मिनी प्लेटफोर्म बुक से करा रहे हैं दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी त तो चलिए दूसरे स्टार्ट करते हैं आज का प्रेक्टिसेट आज का पहला कोशन हो जाएगा कि सेधों सभ्याता के लोग निवन में से किस धातु से परिचित नहीं थे इसका राइट अन्सर आप लोग को बताना हैं हम तीन सेकंड का समया आप लोग को एक कोशन के लिए दे रहे हैं तो एक का राइट अन्सर हो जाएगा आपसन नमर डी यह लोहा से परिचित नहीं थे लोहा का ग्यान भारत में उत्तरबैदी काल में सर पर्थम हुआ था और सेधो सभ्याता में सर पर्थम भारत में चांदी का परियोग प्रारम हुआ और सेधो सभ्याता कांच यूगिन सभ्याता थी और मानों दोरा परियोग किया गया प्रतम धातु तामबा है Q2 में आपको कर रहा है कि सरवादिक प्राशीन बेद रिंग बेद है जिसमें तो दो कर आई टेंसर आपनों को करना है तो दो कर आई टेंसर हो जाएगा option नमर A यानि कि इस्वर अस्तूति के मंत्र है आरयोग की पहली रचना का नाम रिंग बेद है और रिंग बेद रिचाओ का संग्रा है जिसमें विभीन परकार की देवी द्यताव के श्तूति सस्वर करने का प्रावधान है और रिंग बेद के 10 मंडलों में भी भक्त है और इसमें कुल 10-28 सुक्त है नेक्स कुशन देख लेते हैं दूस्तों कुशन नमर तीन में आपको कह रहा है हम छोटा कर देते हैं तीन में आपको कह रहा है कि 10 जन्वरी 2020 से 22 जन्वरी 2020 तक गुहाटी में शंपन, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के परिनामों के सम्बंद में निम्न कत्नों पर विचार किजिए तीन कर आइटेंसर आप लोगों करना है तो तीन कर आइटेंसर हो जाएगा आप्सन नमर डी यानि कि इस तेरह दिवसी पड़िते हो गिता में महराश्ट ने 78 स्वर्ण, 77 रजत और 151 पदक चाहिए, 256 पदक जितकर लगतार दूसरे साल खेलों इंडिया यूथ गेम्स टॉफी जिती यानि कि अप्सन एस अही है और हर्याना के खिलारियों ने 68 स्वर्ण, 68 स्वर्ण, 60 रजत और 155 पदकों के पदकों के साथ कुल दूसर पदक जितकर पदियुकता में दूसरा अस्थान प्राप्त किया और दिल्ली के खिलारियों ने 49 स्वर्ण, 31 रजत और 47 कांस पदकों के साथ कुल एक साथ 22 पदक जितकर अपने पदियस का तिसरा अस्थान दिलाया यानि कि तीन कराइट अंसर डी हो जाएगा नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर चार में आपको कह रहा है कि निमलिखित में से कोन भारत की ओर से एक दिवसिये अंतराश्टी ये किरिकेट में दो है ट्रिक लेने वाले पहले किंदबाज बन गये हैं तो चार का राइटेंसर हो जाएगा कनिस्क ने मतुरा को दितिय राजधानी घोसित किया और कनोज को हरसवर्धन ने राजधानी बनाया कुशान बंस का संस्थापक आपको कुजल कटफी सेस था नेश कोशन देख लेते हैं दोस्तो कोशन नमर 6 में आपको कह रहा है कि चीनी आत्री फाहियान निमली खित के सासणकाल में भाड़ताया था तो 6 का राइटेंसर हो जाएगा ऐप्सन नमर C यानि कि चंदरगुप्त दितिय के सासंकाल में फाहियान भाड़ताया था और चंद्रगुप्त मोरी के समय मेगा स्थनीज राज्यूस्त बनकर भाड़ाताया था नेश कोशन देख लेते हैं दोस्तों कोशन नमर साथ में आपको कह रहा है कि पृत्वी राज चोहान के दरबारी कवी का नाम क्या था तो साथ कर आईट अंसर हो जाएगा ओप्सन नमर बी यानिकी चंद बरदाई पृत्वी राज चोहान के दरबारी कवी का नाम चंदर बरदाई था और चंदर बरदाई ने पृत्वी राज रासो पुष्तक लिखे और चंदर बरदाई लाहूर की निवासी थे नेस कोशन देख लेते हैं दोस्तों कोशन नमर आठ में आपको कह रहा है कि अलाओ दिन के बजार नियंतरन का निम्न में से कौन सा मुख्य कारन था तो आठ कराईट अंसर हो जाएगा ओप्सन नमर ए यानिकी अपनी सेना की छामता को कायम रखना अलाओ दिन ने बजार नियंतरन निती को लागू करने है तो एक नए विभाग दिवाने रियासत का गठन किया तथा निरिक्षक शहना बडीद मुनहिया नित्यादी को बजार की गतिविदी पर नियंतरन अस्थापित करने है तो नियुक्त किया नेश कोशन देख लेते हैं दोस्तों कोशन नमर 9 में आपको कह रहा है कि दिवाने रियासत विभाग के अस्थापना किस सुल्तान द्वरा की गई तो 9 का राइटेंसर हो जाएगा आपसे नमर A यहनिकी अलाओ दिन खिल जी नेश कोशन देख लेते हैं दोस्तों कोशन नमर आपको 18-10 में माफ किजिएगा कोशन नमर 10 में आपको मैथ दिया हुआ है इसका राइटेंसर हो जाएगा आपसे नमर D तो एक गारा का राइटेंसर हो जाएगा आपसे नमर B यहनिकी मीर बक्सी बक्सी मुगलकाल में सुभा के सेन प्रधान होते थे और मीर बक्सी द्वारा सर्खत नाम के पत्र पढ़ा स्ताक्षर के बाद ही शेना को हर महीने वेतन मिल पाता था नेश कोशन देख लेते हैं दोस्तों कोशन नमर 12 में आपको कह रहा है कि मराठो को एक शक्ति के रूप में किसने संगठित किया तो बाड़ा का राइटेंसर हो जाएगा आपसे नमर C यानिके सिवाजी मराठो को एक सक्ति की रूप में सिवाजी द्वारा संगठित किया और बालाजी विशुनात मराठा की खोई हुई सक्ति को पुना एकत्रित कर पेसवा के नेत्रित में सक्ति साली मराठा राज को पुना अस्थापित किया नेश कोशन देख लेते हैं कोश्यन नमर चौदर में आपको कहड़ा है कि चमपारन जनपद में तिन कटिया प्रथा का तात्पर है तो चौदर कराइटेंस आप लोगों को बताना है चौदर कराइटेंस और हो जाएगा ओप्सन नमर ए यान किसानों द्वारा तीन बाई 20 भूभाग पर निल की खेती कर करना चंपारन में यूरूपिये बगीचों के स्वामी निल की खेती करने वाले किसानों पर बड़े अत्याचार करते थे और यूरूपिये मालिक निल की खेती करने और उसकी पैदावार को सस्ते दामों पर बेचने के लिए किसानों को विवस करते थे नेक्स कोशन देख कि क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर पर रगर्ने से ही आती है उप्रुक परसित कतन किस क्रांतिकारी का है तो 15 कराईट अंसर हो जाएगा ओप्सन नमर सी यानिकी भगत सिंग का करांतिकारी को एक निशित अधार और विचार भगत सिंग की देन है और 8 अपरेल 1929 को भगत सिंग उबटु के स्वर्दत ने केंदरीये एसेमली में बम फेका फेक कर शंपुन राष्ट के लिए जागरिती का एक धामाका किया और 23 मार्च 1931 को भगत सिंग राजगुरु और सुकदेव को फासी दी गई नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 16 में आपको कह रहा है कि किस ने शौर प्रतम या प्रतिपादित किया कि सुर्ज हमारे शौर मंडल का केंदर है और प्रित भी उसकी परिकर्मा करती है तो 16 कराइटेंसर हो जाएगा अप्सन नमर डी यान कि कॉपर निकस नेश कोशन देख लेते हैं दूस्तों कोशन नमर 17 में कह रहा है कि महासागरू में ज्वार भाटा की उत्पति के क्या कारण है तो 17 करा राइटेंसर हो जाएगा अप्सन नमर सी यानि कि सूर और चंदर्मा के शयुक्त परभाव से नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 19 में कह रहा है कि निमन मेंसे किन तित्यों को सूर्ज की किरने विश्वत रेक़ा पर लंबोथ परती है तो 19 करा राइटेंसर आप लोग करना है नेश कोशन देख लेते हैं दोस्तों कोशन नमर 20 आपको कहड़ा मैत दिया हुआ है इसका राइट एंसर हम बता देते हैं इसका राइट एंसर अप्शन नमर D यानिकी 10 हो जाएगा हम दे देंगे डिस्क्रिप्सर में टेली गराम का लिंक आप वहाँ से PDF प्राप्त कर लिजेगा नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 21 में कहड़ा है कि किस राज की विधान सभादवारा महिलाव की सुरक्षा के लिए हाली में दिसा बीधियक पारित किया गया है तो 21 कर आइट एंसर हो जाएगा अप्शन नमर A आंद्र परदेश नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 22 में कहड़ा है कि चीर के पेर शामान तन इमली खित जलवाई परकारों में से किस एक में पाई जाते हैं तो 22 कर आइट एंसर हो जाएगा अप्शन नमर B एन की उशन कटी बंदिये मानसून चीर के पेर से तारपीन का तेल निकाला जाता है नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 23 में कहड़ा है कि बिस्चु में एलमूनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है तो 22 कर आइट एंसर हो जाएगा अप्शन नमर D यानि की चीन नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 24 में कहड़ा है आपको कि भी अकार की घाटी का निर्मान किसके द्वारा होता है तो 24 कर आइट नसर हो जाएगा अप्शन नमर A यानि की इवा नदी भी अकार की घाटी नदी के द्वारा निर्निवित घाटी अंग्रेजी के भी अक्षर के समान होती है और भी अकार की घाटी के निर्मान इवा नदी द्वारा होता है नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 25 में आपको कहड़ा है कि गाल्प एश्ट्रीब किस परकार की धाड़ा है तो 25 के राइटेंसर हो जाएगा अफसर नमर B यानि की गर्म नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 26 में आपको कहड़ा है कि जाफना प्रायदीप और सिर्लांका की मुख भूमी को जोरने वाले पास का नाम क्या है जाफना प्रायदीप और सिर्लांका की मुख भूमी को जोरने वाले पास का क्या नाम है तो इसका राइटेंसर हो जाएगा 26 का अफसर नमर B यानि की एलिफेंटा पास नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 27 में आपको कहड़ा है कि ये सियाचीन है तो 27 का राइटेंसर हो जाएगा अफसर नमर A यानि की भाड़ात और पकिस्तान की बीच का हीम नदी सिमांद छेत्र नेश कोशन देख लेते हैं 28 में आपको मैच दिया हुआ है इसका राइटेंसर हो जाएगा अफसर नमर B यानि की 675 नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 29 में कह रहा है कि जगत परकास नड़ा किस दल के नए अध्यक्ष निउक्त किये गए है तो 29 का राइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर B यानि की भारतिये जन्ता पार्टी यानि की BJP नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर आपको 30 में कह रहा है कि भारत की कुरू मुंडल टट पर सरवाधिक बरसा होती है तो 30 का राइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर D यानि की अक्टूबर नवंबर में इसे शीत कलिन मांसुन या मांसुन परत्यावरतन का काल भी कहा जाता है और तमिल लाडू में सीत काल में अधिक बरसा होती है नेश कोशन देख लेते हैं दोस्तू कोशन नमर 31 में कह रहा है कि निमली खित में से कौन सी एक नगदी फसल है तो 31 का राइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर D रबबर जू है या एक नगदी फसल है रबर, जूट, कॉफी, चाए, कपास, तमबाको आधी नगदी फसल है नेश कोशन देख लेते हैं दोस्तो कोशन नमर 32 का रहा है कि एक हतारवे गंतंत्र दिवस के मौके पर मुका तिती के रूप में राष्ट पती जियर मेसियस बोलसनारो भारत दोरी पड़ाए वे किस देश के राष्ट पती है तो आपको 32 का राइटन सरह हो जाएगा आपसन नमर C यानि की ब्राजील नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 33 कड़ा है कि चीतेत्सू बतनावे दुनिया के सबसे अधिक उम्र की ब्यक्ति 112 साल एव 344 दिन होने का रिकोर्ड ग्रिनिच बूक आफ वर्ल रिकोर्ड में दर्ज किया गया वे किस देश के हैं तो 33 का राइटन सरह हो जाएगा आपसन नमर B यानि की जापान नेश कोशन देख लेते हैं 34 में कहड़ा है कि सोतंत्र भारत में मुद्रा का अमुलियन प्रथम बार किस बर्स किया गया तो 34 का राइटन सरह हो जाएगा आपसन नमर A यानि की 1999 में और 1956 में और 1991 में भी मुद्रा का अमुलियन किया गया लेकिन सब्रथम नेश कोशन देख लेते हैं Q. 35 में आपको कहड़ा है कि मैथ दिया हुआ है इसका राइट एंस और अप्शन B हो जाएगा Q. 36 आपको है कि पूर भारतिये किर्केट किलारी रोबिन सिंग को शयुक्त और अमिरात ने किस पद पर नियुक्त किया है Q. 37 में कहड़ा है कि वाई उसे ना दियुक्त किस दिन मनाया जाता है तो Q. 38 में कहड़ा है कि राष्टिये गान प्रत्हम बार कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया तो 38 कर आइटन सर हो जाएगा और सन नमर B येन की कलकात्ता अधिवेशन 1911 में और राष्टिये दोज को अधिकारिक रूप से 26 जनवरी 1950 को मने अता मिली और भारत के राष्टिये गित को अधिकारिक मने अता 26 जनवरी 1950 को मने अता मिली और जहन गणमानों को भारत के क्रम में बिन्यस्त करें जिस क्रम में उन्हें भारत की श्रमिधान की प्रस्तावना में लिखा गया है छोटा कर देते हैं 39 का आपको राइट अंसर करना है तो 39 का राइट अंसर आपका हो जाएगा आपको श्रम प्रभुता उसके बाद समाजवादी धर्म रिर्फेक्ष लोकतांत्रिक गनराज तो आपका 1,3,2,5,4 राइट अंसर हो जाएगा आपको 49 का आपसन D हो जाएगा नेश कोशन देख लेते हैं कोश्चन नमर 40 में आपको कह रहा है कोश्चन नमर 40 में कह रहा है कि जब कोई ब्यक्ति ऐसे पता अधिकारी के रूप में कार करने लगता है जिसके रूप में कार करने का उससे समयधानिक रूप से अधिकार नहीं है तो नियाले कौन सा लेक जाड़ी करता है तो 40 का राइट अंसर हो जाएगा अफ्चन नमर A यानि की अधिकार प्रिक्छा नेश कोश्चन देख लेते हैं दोस्तों कोश्चन नमर 41 में कह रहा है कि हाल के दिनों में देश के समाचारों के सुर्खिया रहा फास्टे क्या है तो 41 का राइट अंसर हो जाएगा अफ्चन नमर B यानि की Electronic Tall Collection System नेश कोश्चन देख लेते हैं दोस्तों कोश्चन नमर 42 में आपको कह रहा है कि संसत के दोनों सदनों द्वारा अनुमोधन किये जाने पर उस तारीक से कब तक अपातकाल परवर्तन में रह सकता है तो 42 का राइट अंसर हो जाएगा Option नमर C यानि की 6 माह तक दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं इसे सस्क्राइब कर लें और इसे ज्यादा से जदा लाइक करें और दोस्तों पूरा वीडियो को देखिएगा कि जो भी कोश्चन इसमें दिया हुआ है आपके आने वाले एक्जाम के लिए बहुत ही महत्यपोर्ण है नेश कोश्चन देख लेते हैं दोस्तों कोश्चन नमर 43 में आपको कह रहा है कि संसद में भारतिये राष्ट पती पर महावियोग एक तो 43 का राष्ट अंसर हो जाएगा आपसन नमर B यान की अर्ध नियाइक प्रकिडिया है और इसकी चर्चा अनुछेद एक्जाट में महावियोग की प्रकिडिया की चर्चा है नेश कोश्चन देख लेते हैं दोस्तों कोश्चन नमर 44 में आपको कह रहा है कि वेक केंदर सासित परदेश जिनका राजसाबा में पड़तने धित्व है निवन में से कौन है तो 44 का राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर C यानि की दिल्ली दिल्ली केंदर सासित परदेश जिनका राजसाबा में पड़तने धित्व है और राजसावा का गठन तीन अगस्त 1922 को किया गया और दोस लाख की अबादी पर राजसावा का एक सदस्त निर्वाचित होता है नेश कोशन देख लेते हैं कोश्चन नमर 45 में कह रहा है कि बरुन 2019 भारत का किस देश के साथ संयुक्त नौस एनिक अव्यास है तो 45 का राइट अंसर हो जाएगा और सनमर सी यानिकि फ्रांज के साथ नेश कोशन देख लेते हैं कोश्चन नमर 46 में आपको निम्न राज्यों के निर्मान का शही करम बताएं तो 46 का राइट अंसर हो जाएगा और सनमर सी यानिकि एक दो चार तीन यानि कि पहले असम उसके बाद नागा लेन फिर मिजोरम फिर गोवा यानि कि एक दिसम्बर असम राज्यों का पुनन गठन नौवमबर उनिसो छपन में राज बनाया गया उसके बाद आपको उनिसो छपन में आपको असम हो जाएगा उसके बाद एक दिसम्बर उनिसो तीर मई 1987 को गुहराज बनाया गया नेस कोशन देख लेते हैं दोस्तो कोशन नमर 47 में आपको कह रहा है कि पंचायतों के निर्वाचन में चुनाव लड़ने के लिए उमिद्वार की नियुंतम आयू कितनी होनी चाहिए तो 47 का राइट यंसर हो जाएगा आपसा नमर A यानि की 21 बर्स और लोकसभा सदस का निम्तम आयू 25 बर्स और राजसभा के लिए 30 बर्स तथा राष्ट पति पद के लिए निम्तम 35 बर्स होती है नेस कोशन देख लेते हैं दोस्तो कोशन नमर 48 में कहड़ा है कि सुदी रमन कप 2019 किस देशने जीता तो 48 कर आइटन सरो जाएगा आपसा नमर B यानि की चीन नेस कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 49 कर आए कि जेट इंजन किस सिधान पर काड़ करता है तो 49 कर आइटन सरो हो जाएगा आपसा नमर C यानि की रायखिक संबेग सनक्षन के सिधान पर आपका जेट इंजन काड़ करता है नेस कोशन देख लेते हैं दोस्तो कोशन नमर आपको 50 में कह रहा है कि चक्रवाती तुफान फेनी ने मई 2019 में नीर में से किस तर्ट परता बाही मचाई तो 50 कर आइटेंसर हो जाएगा आपसा नमर A ओरिसा नेस कोशन देख लेते हैं 51 में आपको मैच दिया हुआ है इसकर आइटेंसर हो जाएगा आपसा नमर D 300 रूपया नेस कोशन देख लेते हैं कोशन सुची 1 है और सुची 2 का मिलान करना है आपको दिया हुआ है मैनोमिटर, फैदोमिटर, क्रायोमिटर और डेजीमिटर शमुन्द की गहराई, गैस का दाप, गैस का घनत और निमताप तब 52 का राइटेंसर हो जाएगा आप्शन नमर ए आप्शन नमर ए हो जाएगा यानि कि मैनोमिटर जो है वह आपको गैस का दाप, उसके बाद फैदोमिटर, शमुन्दर की गहराई, उसके बाद क्रायोमिटर, निमन ताप और डेजीमिटर, गैस का घनत और यानि कि आपका 52 का राइटेंसर आप्शन ए हो जाएगा नेश कोशन देख लेते है कोशन नमर 53 में आपको कह रहा है कि निमन में से किस बिदू चुमबके तरंग की तरंग दर अधितम होती है तो 53 का राइटेंसर हो जाएगा आप्शन नमर B यानि कि औरक्त यानि कि इन्फरा रेट का आपका चुमबके तरंग की तरंग दर अधितम होती है नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 54 में कहड़ा आए कि टाइम में जीन द्वारा निमली खित में से किसे टाइम पोर्शन अफ दे यर्द 2019 जुना गया है तब 54 कर आइटन सरह हो जाएगा आपसन नमर D यानि कि ग्रेटा थनबर्ग नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 55 में कहड़ा आए कि घरेलू बिधुतार अज ठापन मुलत रहोता है तब 55 कर आइटन सरह हो जाएगा आपसन नमर B यानि कि शमनांतर संबंधन पर नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 56 कह रहा है कि निम्न में से कौन सी युकती बिधुतुर्जा को यान्तरी कूर्जा में बतलती है तो 56 कर आइटन सरह हो जाएगा आपसन नमर D यानि कि मोटर नेश कोशन देख लेते हैं कोश्चन नमर 57 कह रहा है कि सुरक्षा परिशत द्वारा मई 2019 में किस आतंकबादी को वैस्विक आतंकबादी घोशित करते हुए ब्लैक लिस्ट किया गया है तो 57 कर आइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर A यानिकी मसूद जहर नेश कोशन देख लेते हैं कोश्चन नमर 58 में कह रहा है कि एक कम्प्यूटर के स्मृति को प्राय किलो बाइट या मेगा पाइट द्वारा ब्यक्त किया जाता है तो एक बाइट है तो 58 कर आइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर A यानिकी 8 बाइनरी अंग नेश कोशन देख लेते हैं कोश्चन नमर 59 में कह रहा है कि प्रित्वी के केंदर पोर बस्तु का तो 59 कर आइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर B यानिकी द्रवमान और अपरिवर्तित रहता है और भार सुन होता है नेस्ट कोशन देख लेते हैं दोस्तों कोशन नमर 6 में कह रहा है कि गन मेटल किसके मिस्र धातू है तो 60 का राइटन सरह हो जाएगा आपसन नमर D यानि कि तामबा, टीन और जींक का जो मिस्र धातू आपको है गन मेटल नेस्ट कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 61 में आपको कह रहा है कि उन सराव तरासदियों में जिनके परिनाम सरूप अंधता आदी होती है हनिकारक पदार्थ है तो 61 का राइटन सरह हो जाएगा आपसन नमर D यानि कि मिथाईल अलकोहल नेस्ट कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 62 में आपको कह रहा है कि भारी जल एक परकार का इसका राइटन सर करना है इसका राइटन सरह हो जाएगा आपसन नमर B यानि कि मंदक है डिटेरियों के अक्साइड को भारी जल कहा जाता है जो हाइड्रोजन का एक भारी शमस्था निक है और भारी जल की खोज 1922 में इवरे तथा वासवर ने कि थी और भारी जल का अनुभार 20 होता है नेस्ट कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 63 में कर आए कि निमली खित में से किसे भारतिये को स्पेन के टॉप डिविजन फुटबॉल लिंग लाल लिंगा का पहला ब्र निकित में से कौन सा एक प्रकृति में अनुच्यूंब किया है तो 64 कर आइटन सरह जाएगा आपसर नमर सी यानि कि आक्सीजन नेस्ट कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 65 में कर आए कि निमल में से कौन सी धात्य बिजली की सबसे अधिक सूचालक है तो 65 कर आइटन सरह जा वह रक्त का पी एच मान होता है और किसी बिलियन का पी एच मान साथ से कम होने पर वह बिलियन अमलिये होता है और पी एच कमान साथ से अधिक होने पर वह बिलियन छाडिये होता है नेस्ट कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 67 कर आए कि दूद निमन का उधारन है तो 67 कर लकुं में उपस्तित नहीं होता तो 68 कर आइट अंसर हो जाएगा आप्सन नमर C यान की कोलोरीन नेश कोशन देख लेते हैं कोशन नमर 69 में आपको कह रहा है कि सोने के गहनुएं कला किरतियों की हॉल मार्किंग किस किस तिती से अनिवार सोने के गहनुएं कला किरतियों की के स्थिती से अनिवार करने का निर ने किया गया है तो 69 कर आइट अंसर हो जाएगा आप्सन नमर D यानि के 15 जन्मरी 2021 से नेश कोशन देख लेते हैं 70 में कह रहा है कि अमली ये बिलियन में डुबाय जाने पर नीले लिटमस पेपर का रंग हो जाता है तो 70 का राइट अंसर हो जाएगा आप्सन नमर A यानि की लाल अमल के गुन अमल श्वाद में खटा होता है और अच्छे प्रवल अमल बिधूत का सुचालक होते हैं और अमल धातु से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं नेक्स्ट देख लेते हैं 71 में आपको दे रहा है सुची 1 का सुची 2 से मिलान आपको कर रहा है विमारी दिया हुआ है और उससे संबंदित दिया हुआ है सुची 2 में तो 71 का राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर B यानि की मलेरिया जो होता है आपको प्रभावित रक्त क उसी का होती है उसके बाद फाइलेरिया फाइलेरिया से परभावित लसी का गरंती हो जाएंगी उसके बाद एंसी फिलाइटिस जो है आपका परभावित मस्तिक्स हो जाएगा उसके बाद लिवकेमिया शे परभावित आपको भून महरू यानि की मस्तिक्स मज़ा हो नेस्ट कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 72 में आपको कह रहा है कि किसकी अध्यक्षता वाली सम्मेती ने 31 मैज 2019 को नई सीक्षानिती का मसावदा शरकार को प्रस्तूत किया तो 72 कर आइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर C यानिकी केक कस्तूरी रंगन सम्मेती नेस्ट कोश्चन देख लेते हैं 73 में कहड़ा है कि शरीर में उत्तको का निर्मान होता है तो 73 कर आइटेंसर हो जाएगा आपसन नमर C यानिकी प्रोटीन से कार्बो हाइडेट और वसा से उर्जा प्राप्त होता है और विटामीन शरीर के उपाप्चे में रसाइनिक प्रतिक्रियाओं के नियमन के लिए अतंत आवाश्यक है नेस्ट कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 74 में कर आख कि लार किसके पाचन में सहायक है तो 74 कर आइटन सहरो जाएगा अप्चन नमर A यानि की स्टॉर्च के पाचन में शहायक है और लार में टाइलीन एंजाइम पाए जाता है और मनुस में तीन जूरी लार ग्रंतिया पाई जाती है नेस्ट कोश्चन देख लेते हैं दोस्तों कोश्चन नमर 75 में आपको कह रहा है कि निमली खित में से किस विदेशी यात्री ने बिहार की यात्रा की थी तो 75 कर आइटन सहरो जाएगा अप्चन नमर D यानि की उप्युक्त सभी फायान, मेगास्तनीज और हेंस्वंग नेस्ट कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 76 में कह रहा है कि परकास अंसलेशन की किरिया के लिए तो इसका राइटन सहरो हो जाएगा अप्चन नमर C यानि की एक और दू दोनू यानि की कलोड़ो फील आवास सक है और जोले सूर्ज का परकास आवास सक है कोश्चन नमर 77 में कह रहा है कि हमारे जीव का वह भाग जो मीठा स्वाद बताता है तो 77 का राइटन सहरो हो जाएगा अप्चन नमर B यानि की अगर भाग जीवा स्वाद के उदीपनों को गरहन करती है और इसमें छोटी-छोटी कलिकाए पाई जाती है जीसे स्वाद कलिकाए कहते है नेश कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 78 में आपको कह रहा है कि निमली खित में से किसको किर्किट में चाइना मैन कहते है तो 78 कर राइट अंसर हो जाएगा कोश्चन नमर 79 में आपको कह रहा है कि सेर्षा के मकब्रे का निर्मान किष्ने करवाया तो 79 कर राइट अंसर हो जाएगा कोश्चन नमर A यानि कि सेर्षा सेर्षा दोरा साशाराम में तलाब के बीश अस्ट भुजाकार भल स्वेम का मकब्रा बनाया गया और सेर्षा ने रोहतास गड के किला का निर्मान किया था नेश कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 80 में कह रहा है कि एंत्रो पोलोजिकल सर्वे अफ इंडिया का मुख्याले है तो 80 कर राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर A यानि कि कुलकत्ता में नेश कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 81 में कह रहा है कि बीजक का रचाईता कौन है तो 81 कर राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर B यानि कि कबीरदास कबीरदास रामानंद के सिस्ट थे और वे निर्गुन संथ थे नेश कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 82 में आपको कह रहा है कि निमलीखित में से कौन कथक नित का उतक्रिष्ट नर्तक है तो 82 कर राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर C यानि कि बीरजु महराज जो है वह कथक नित के आपको उतक्रिष्ट नर्तक है नेश कोश्चन देख लेते हैं दोस्तों कोश्चन नमर 83 में आपको कह रहा है कि लेसंस, लाइफ, डाउट मी अननोइंगली किसकी आत्म कथा है तो 83 कर राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर C यानि कि अनुपम खेर नेश कोश्चन देख लेते हैं किरल की राजकी भासा कौन सी है तो 84 कर राइट अंसर हो जाएगा आपसन नमर C यानि कि मल्यालम किरल की राजकी भासा मल्यालम है तमिल, तेलगू, कनर, मल्यालम द्रविद भासा के नाम से जाना जाता है और तमिल भासा द्रोवित भासा में सबसे प्राचीन भासा है नेश कोशन देख लेते हैं कोश्चन नमर 85 में आपको कह रहा है कि भारत के कितने राज्यों में हिंदी राज भासा है तो 85 का राइटेंसल हो जाएगा अप्शन नमर A यानि कि 9 राज्यों में नेश कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 86 में कह रहा है कि अंटारक्रिका में प्रतम भारतिये अज थाई पड़े उक्साला को क्या नाम दिया गया तो 86 का राइटेंसल हो जाएगा अप्शन नमर A यानि कि दक्षिन गंगोत्री नेश कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 87 में कह रहा है कि चकमा निवन में से किस देश के सर नारती है तो 87 का राइटेंसल हो जाएगा अप्शन नमर C यानि कि बंगला देश नेश कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमर 88 में कह रहा है कि विशु रेड क्रोस दिवस किस तारी को मनाया जाता है तो 88 का राइटेंसर हो जाएगा option number C यानि कि 8 मई को विशु रेड क्रोस दिवस मनाया जाता है और आपको 3 मई जो दिया हुआ है तो 3 मई को विशु प्रेज सोतंतरता दिवस मनाया जाता है और अप्सन D में 15 माई दिया हुआ है तब इस परिवार दिवस 15 माई को मनाया जाता है नेश कोशन देख लेते हैं 89 में कहड़ा है कि नवीन जन गन्ना अनुसर सरवादिक निवन लिंग अनुपात वाला धर्म है तो 89 के राइट अन्सर हो जाएगा ओप्सन नमर सी यानि के शिख निवन लिंग अनुपात वाला राज हर्याना है और निवन लिंग अनुपात वाला जीला दमन है और नवीन जन गन्ना के अनुसर सरवादिक निवन लिंग अनुपात वाला धर्म शिख धर्म है नेश कोशन देख लेते हैं दोस्तों, कोश्चन नमर 90 में आपको कह रहा है कि और्थ सास्तर के लिए नोबेल पूरुसकार उनिशन सर्शन में अस्थापित किया गया, था प्रण्थ स्वर पूरुसकार किस वर्ष परदान किया गया, तो 90 का राइटेंसर हो जाएगा, आप् नेश कोशन देख लेते हैं, कोश्चन नमर 92 में कह रहा है कि एरफोर्स एड्मिनेस्ट्रेटिव कॉलेज कहां पूरा स्थापित है, तो 92 का राइटेंसर हो जाएगा, आप्शन नमर C यानि कि कोईंबर टूर में, और एरफोर्स एकेडमी हाइदराबाद में है, नेश नेश कोशन देख लेते हैं, कोश्चन नमर 95 में कह रहा है कि भारत पोर आकरमुन करने वाला पहला विदेशी कौन था, तो 95 का राइटेंसर हो जाएगा, आप्शन नमर B यानि कि डेरियस प्रतम, डेरियस प्रतम को भारतिय सहित में दारा प्रतम कहा गया है, नेश कोशन देख लेते हैं, कोश्चन नमर 96 में कह रहा है कि गोतम बुद का महापड़ी निर्वान किस अस्थान पर हुआ, तो 96 का राइटेंसर हो जाएगा, आप्शन नमर C, कुशिनारा यानि कि कुशिनगर, गोतम बुद का महापड़ी निर्वान कुशिनगर में हुआ, और महापड़ी निर्वान बुद की 483 BC में हुई, और बुद का जनम लुमनी में 563 BC में हुई थी, और बुद के पुरु जनम की कहानी जातक में बरनित है नेस्ट कोशन देख लेते हैं कोश्चन नमर 97 में आपको कह रहा है कि एल और कोलंबिया बिस्वीद द्याले की योर से स्वयूक्त रूप से जारी पर्यावरन निस्पादन सुच कांग नेस्ट कोशन देख लेते हैं तो 99 कर रिंट्ट फोजाएगा उप्सान नमर ए यानकि अने कांत वाद जो है आपको माफ कीजियेगा 99 का आपको ए हो जाएगा सुन वाद सुन वाद जो है सिधान्द जैन्धर्म का नहीं है अने कांत वाद श्याद वाद और नियायवाद जहन धरम का शिधान्त है नेश कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमोर आज का अंतीम और हंड्रेट नमर कोश्चन हो जाएगा कि आजाद सत्रू मगत की गदी पर कब बैठा था तो हंड्रेट कर आइटन सर हो जाएगा आजाद सत्रू के मगत की गदी पर बैठने में उपरोक में से कोई भी कल्ब सही नहीं है और आजाद सत्रू जो है आपको 493 इस विपूर में मगत की गदी पर बैठा था और आजाद सत्रू को पित्री हंता कहा जाता है और हड़क बंस को पित्रिहंता बंस कहा जाता है तो दोस्तो यह थे विहार दरोगा परारांभिक परिच्छा 2020 और इनफॉर्स्मेंट दरोगा परारांभिक परिच्छा 2020 का प्रैक्टिस सेट नमडर 14 इससे पहले दोस्तों हम तेरे practice set कड़ा चुके हैं अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे playlist मुझा कर उसे देख सकते हैं दोस्तों आपसे एक request है कि अभी तक आप हमारे चैनल को subscribe नहीं किये हैं इसे subscribe करें इसे ज़्यदा स्यदा लाइक करें दोस्तों में share करें facebook works of telegram के मादयम से और bell icon का बटन दवाना ना भूलें कि जो भी मैं वीडियो डालूँगा उसका notification आपको पहले प्राप्त होगा दोस्तों आपसे एक request है कि आप पूरा वीडियो को देखिएगा क्योंकि जो भी question इसमें दिया हुआ है वो आपके आने वाले exam के लिए महत्तो पूर्ण है तो चलिए दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद